बंदो गुरू पदकन्चा, क्रीपा सिंधो नररो परी। माहा मोहतमापुन्द, जासुवचन रविकरनिये। वक्रतुंद महा काया, सूर्य कोटी समप्रभा, निर्विक्नम कुर्मे देवा, सर्वकार यसु सर्वधा। जबजब हुँच धर्म को हानी, बर्छन असुरा अधम अभिमानी, तव तव आउनु हुँच प्रभु, धरी मानव सरीरा, हर्नु हुँच प्रभुले सजन को पीरा। एकच ब्रम्हा जन्म मृत्यु देखी पर, जन्म लिनु हुँच धर्ती मा भक्त प्रेम मा परेला। त्याग तपस्याले मनलाई साधी, प्रेम को डोरीले हरिलाई बाधी। आपस्थास झाल करें व्रम्हा जन्म करेंग जन्म करेंग प्रेम सूर्य उदाए चार भाईने महला सजाए पाईर भीर निचार भुणोता हर सित कउशल्य कई कई सुमेता एस गरिदीन बीदेगाए गुरु बसी स्टरे नाम राखे दे चार भाई को रयो सुब नामा भरत सत्रुघन लक्षमन तामा राम नाम छ परम उदारा बेद को पनिच यसमा सारा पालली लगर दे दिन बितिगाए चार भाई नए ठूलो भाई शिक्षा लेना पुरु खुलगाए साबई कलामा ने पुर्णा भाई गुरु बर्बात ग्याना पाए रा गुरु धर्मानी भाई हरी आप आए रा गुरु कुल को सब करम सकाई महलफ की चारे भाई भक्ति मादूबे आयो त्यावासे राम साथ चन दिन कटे आसे भी स्वामीत्र रिसिय यो जाए दसरत खुसी रिसिदर सन पाए आदर साथ असन मा बसाई सेवा भावल प्रसन दराई मुनीले मागे जब राम लक्ष मडएक साथ इस्तब दभय सुनी वचन राजा दसरत भन्न थाले महू राजा कर्तब्य हो मिरो जेछ सेवा दिनू होस मलाई नमानी अफ्टेरो प्राण को पनी परवान गरी गर्नेचु सेवा पछीन परी बालक्षन अजैती मेरा पुत्र कसरी दिनूम तिनलाई कस्ट राजा को येस्तो वचन सुनेर विश्वा मित्राले भन्न थाले पुत्र मोहको जालमा पर्छो अनी मेरो शेवा कसरी कर्छो तिम्रो नजरले राम केवल मानव तर जन्म भहे चा उनको श्रिष्टी कल्याड निमित्ता मुनिको वचन सुनी राजाले मन लाई समझाए राम लक्षमन लाई गुरुबर संगे पठाए जादई गर्दा एक वन्माथी ताड़का राक्षे सी रीसी मुनी हरुलाई दुख दिये रबस्ती सुते को बेला उसको निंद्रालाई भंग पारी एक वाणले तो राक्षे सी लाई दिये तारी राम को हाथ बाटां हुदा उसको बधा त्यो यक्छले पाई प्रभुचरन को बधा अली अगी गयर पुगे विश्वा मित्र मुनी को आश्रमा संत जन को सेवा थाती राखी कहां गर्थे विश्रामा यज्यगर्दा रिसीहरूले दुस्त सुबाहु मारिच आई उतन्डगर्द थे सेना संग मिले रदुई भाई रामले भने मारने थिये थे दुस्तलाई यही समय डाके यज्यभंग गर्दा अबस्य आउचन भनी रिसीहरू यज्यगर्ण लागे पवित्रकार्य गर्ण लागे को थाहा पायर दुस्तता देखाऊन थाले सेना साथ आयर सुबाहु लाई तिहीं बाडले भस्म पारी दिये मारीच लाई एक बाणले कोसो उटाडा पुराई दिये तिहीं ती राक्षे सेना लाई लक्समन ले सखाफ पारी दिये लिला देखि राम को इस्तु भी चेत्रा मुश्कुराये प्रसन्नव कुने विश्वामेत्र आवसर येही पारी खुसी साथ उन्ले भने रामसिता मिलना को आजमाध्यम बने आवहामी मिथिला नगरितिरा प्रस्तान्गरों तेही बेला सिवधन उसको पने दर्सन्गरों जादारम को नजरिक आश्रम पार्यों बीना प्राडिको ही इसको स्याहार याहां कस्ले गर्यों अंजन्बने त्रिकल्दर्सी कारण सोधे एसको जब कथा सोनाए मुनीले पिस्तार का साथ तब थी नहिल्यारिसी पत्ने थी इन प्रति ब्रता पति गवतम जी को स्राप पाई निंद्र को जन्मा पर्दा बनिंत बनि स्प्राण सिला स्राप पाई आती भारि की मी चरन राक जसको मही माच्छा चमत कारी चरन पाई रामको पत्थर भायो सुन्दर नारी लिला नेक देखाऊ चन्धरति माई लिला धारी दिवद लब आयो अबत्यो जर्ण धरति मा लक्षमी नारायन को मिलना सिताराम मिलना को समया जायो मिथिलान गरेले बरसन पायो ली दुई कुमार साथ मुनि विश्वा मित्र आये समाचार जब मित नरे सल पाये सबै काम छोडी दऊडे राये मुनि वर को चरण मासी रज काये गुरु विश्वामी प्रलाई गरी अभिवादन तीने जान साथ नी महल कुग राजन तीने जान साथ नी महल कुग राजन राम लक्समर सुरिया चंद्र जिक प्यारो पार्न थाल चारे दिसाओ जालो देखना साथ तुई सुन्दर अयोध्या का कुमार सबै जना अडीर हे नथाल मुहारा सबै जाना अडीर हे नथाल मुहारा गर नथाल मिथिला आवासिल चरचा सीता रम को मिलाना जोरे पे उन परचा सुयंबर रचे को राजा लगेना कस्ति रोख सीता राम लगेना जुलकियो भानो भयो प्रभात जनक पूरमा उत्सवचा आजा रुको आज्या सीर माराखि पूस्पली नगए पूजा को लागि मेरी बाटि कामा संग मसखे कोरी पूजन करना आएं जानाखे संगेनी आएं पूदै दंग हिरसिता बाटि कामा मसंग मुई कुमारा अती छन सुन्दारा आफई हेरा द्रिष्य मानो हारा दौरी देगाइन सिता सुकुमारे अडियों पाओ देखिन जबहारे जूध्यों नजारा रोकियों पाओ त्यों आनन्द माका सरिगाउं बनमासंजिन गौरी मारता रामपती पाओं हे विधाता भन्दै छाडी तेही संगी मंदिर तर्पद ओडिन जनाकी मागिन्बर जुडि दुई हाता रिदयम रामा प्रेम को साता शिवधन भंग गरुन आज रामने सहाया गरुन प्रभु भोले नारे जनक पूरमा हल चल छभारी वरचुन देचिन सिता सुकुमारी भस्यो सवासजो सिवधनुस आये रामसंग गुरु अन्यनुज प्रण सुनाय सवासदः सिवधनुस पंग करने छ जसले कंठमा माला सोयंबर को हूने छ जमाई मितिला नगर को राजा जनक को कठीन चब्रणा कसले सकने सिवधन सुठाउना देखे कर्याई धनुस उठाउना सकेना कसैले रति दिगाउना निपकु मारा सबई देखेला चारा चिन्तित जनक ले गरे विचारा ग्रोध चिन्ता को मेश्रित भावना लागेश्तो बचन सुनाउना कोही छैन बीर यहां कि कोही छैन छित्रिया जसले सकोस स्वेमबर जिती लाना मेरो पुत्रि प्रिया लक्ष्मन छन सेश अवतार धारी नियंत्रन गर्न क्रोध पर्य उन लाई वारी खड़ा भय उनी सभाको बीच मां सुनाउन थाले वचन राम को पक्ष्यम बुलनुभुस राजा जनक होस सम्हाली राम चन यहां सुर्य बंसी राज कुमार सक्ति साली जसले मारे एक बाण मां ताड का सुवाहू परसारे मारेच यो धनुष उठाउना कौन सा भारी भय राज मुस्कान राखी अधरवरी परी गुरु आज्या को प्रतिक्षा गरी लक्ष्मन लाई पहीले सांत पारे गुरु आज्या लिदे धनुस्तर्फ पगलाई सारे तेही पल्मभयो धडकन स्तब्द सिताको नयन बंद करी स्तुती गर नथालिन फेरी गवरी माताको सुन्नुस ए भोलिनाथ सुन्नुस भवानी मेरो मन को पुकार लाई जानी घटाई दिनुस धनुस को भार लाई विजै गराई दिनुस रगुवर लाई गुर को आसिस सिर मारा कि पुकारे रामल उमापति रामको नजर सबामा घुमाई ब्याको लवै गहिलाई पाई चिन्ताने ग्रसित सिता आपाई प्रियसिको ब्याको लताहर नराई मनमा संभोलाई गरि प्रणामा दनुस उठाउन लागे कि पानिधान शिबची रामलाई अनुकुल जान आई हातमा दनुस भयो फुल सामान चड़ाय ताथो दनुस भाचियो सभामा अव को लाहल मचियो आवाज आयो जब भयो कर कान थुनी सब भय थर थर कति खेर उठ्यो तमुस चड़ियो ताथो छोएको मात्र दिखियो टुक्राचकेवो अब भयो रामा को जय जय कारा सीता पती भय चिती सो यंपारा पुरा भय सीता को पुकारा जय जय रामा जय सीता रामा सीताल पाइन राम लाई पाती हर सित छासन सा राजा आती तुई राज को जोरियो नाता राक जालो अब दसरत पीता पर सुराम लाई जब सिब धनुस तोड़ी एक भान भयो मिथिला राच्यको सबामा ठूलो आपत हुना गयो तोड़ वे छूर भय आये का पर सुराम लाई देखे सबै डराई अब केहुने हो भनी सोचे तुटे को धनुस भुई मा देखी रिसले पर सु आती है जनक पने कसरी बचाओ राम लाई भनी आती है उठे राजा सतकार गरन देव को जब बोले यस्तो बचन क्रोध मा पर सुले तब कसको हिम्मत आज यस्तो दुश कर्म गरना के उसलाई डर छैन मेरो हाथ देखी मरना सुनी यस्तो कठोर बचन दाजू को लागी लक्समन पनी आई अगी बाद विबाद गरन लागी गलती गर्चस अज अगी आउचस जवाफ दीन लाई कसको पुत्र होस्त सोज दीनमा एक पल पनी प्राण लीन लाई तेरा पटक छित्री यहीन पारे चो एस धर पिलाई 14 पटक पारे दीन चो बिवस नगर मलाई मंद मुस्कान सात राम अगी बढ़ेर ब्राम हनलाई पहिले प्रणाम गरेर रामले अति मधुर बचन बोले धर्दी मा जन्मली नगो रहस्य खोले इने हुन रमापती विश्णू इने हुन सिबका प्रिय राम पर्शु रामले चिने रामलाई गरे सत सत प्रणाम क्रोध सांत भै प्रसन्नता मुस्कान सित पूग्यो जब आयो त्यामायो समाता सचिये जन जन को घर वार जन्ति हीड्यो ली नलाई सी मिठिला की छोरी राम की परनीता खुशिस सबको त्यो मुखारा राम सिता पीवाह को युख्छाना दूई दीस को जोड़ना नाता अगुवाई गरे हिड़े दसरत प्राना ब्रह्म्ह महिस दिवी दिवगल सारा आई पुवि मिठिला नरे सको आरा चार कुमार ले चार कुमारे तिये प्यद्रेश्य गरू बयान को सारे लक्समन की उर्मिला रामजी कुसिता मांड विभरत संग सत्रुखन सुक्रिता घर घर खुशिना चोनितिता पुन्य चन हर सको देला जूड़ो अब यूगर यूगर को ना आता हरी सुयमर रामर माहा लक्समी सिता राम सिता राम सिता राम सिता राम जे जे राम राम सिता राम सिता राम मुझे जे राम राम सिता राम सिता राम जे जे राम राम झाल